आज की वीडियो है एक सुंदर सी साहिवाल नस्ल की गाय और उसके पीछे बहुत ही अच्छी राठी नस्ल का फीमेल काफ यानी कि बछड़ी है जी। बछड़ी आप देख सकते हैं, एक एक्स्ट्रा ब्रीड करेक्टर के अंदर है। इस गाय को जो प्रेग्नेंट करवाया गया था वो राठे बुल से करवाया गया था। तो कई गाय जो कि जैसी एआई की जाए उस पर बिल्कुल उसी पे बच्चा लेके आती हैं। तो इस गाय में एक प्लस पॉइंट भी इसको कहा जा सकता है। अगर इस गाय पे अच्छी साहिवाल की एआई होती है तो अच्छी साहिवाल की बछड़ी या बछड़ा होता है और इसको राठी बुल से प्रेग्नेंट करवाया गया। तो एक इसने एक्स्ट्रा ऑर्डनरी का फीमेल काफ को जन्म दिया है और जिस बुल से इस गाय को प्रेग्नेंट करवाया गया था वो भी बुल एक अच्छी कैटेगरी का शुद्ध राठी नस्ल का बुल था। तो आप देख सकते हैं बछड़ी के करेक्टर, एक महीने की ब्याई हुई है, एक महीने की बछड़ी कितनी अच्छी तंदुरुस्त और इसके जो करेक्टर ब्रीड करेक्टर आप देख सकते हैं, कलर कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं, गलकंबल, नाभि, पूंछ की लंबाई, माथे की पैडेंट, कानों की पैडेंट, बहुत ही अच्छी राठी चोलिस्तानी इसको बछड़ी कहा जा सकता है। राठी गदरी भी कहते हैं, मक्खी चीनी भी कहते हैं, लेकिन ये बछड़ी जो है वो राठी है। गाय साहिवाल है, छोटी नाभि की बछड़ी है, आप देख सकते हैं। हम्प का साइज़, अडर क्वालिटी काफ़ी शानदार है और अच्छे मिल्क कैपेसिटी और एक अच्छी मिल्क लन वाली वाला ये देसी गोवंश है जी। तो सभी भाइयों को राम राम, जय गौ माते, जय श्री राम। तो जो भी भाई आज आपके अपने इस चैनल पे वीडियो देख रहे हैं, सबसे पहले मैं उन सभी भाइयों का वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज जो भी भाई पहली बार वीडियो देख रहे हैं वो सबसे पहले आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें, जिससे कि हर नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप एंजॉय कर सकें। तो इसकी एक लाइव मिल्किंग फुल वीडियो वो आपको देखने को मिलेगी। तो सभी भाई वीडियो को अंत तक देखा करें, वीडियो में हर डिटेल पूरी बताई जाती है। बछड़ी काफ़ी होशियार और तंदुरुस्त है, इस बछड़ी को काफ़ी दूध पिलाया गया है, लेकिन अब मिल्किंग करवानी है तो दूध बछड़ी को थोड़ा कम पिलाकर मिल्किंग कम्प्लीटली दिखानी पड़ेगी, क्योंकि बछड़ी एक महीने की ऊपर ब्याई हो चुकी है, लगभग 35 से 40 दिन का ये बच्चा है, बहुत ही शानदार। अगर किसी भाई ने राठी और साहिवाल दोनों पे ब्रीडिंग करनी हो तो उन उन भाइयों के लिए काफ़ी सुनहरा अवसर है, क्योंकि ये जो गाय है ये साहिवाल नस्ल के अंदर है और ये जो बछड़ी है ये राठी गदरी, मक्खी चीनी या चोलिस्तानी राठी भी इसको बोला जा सकता है। बहुत ही शानदार ब्रीड करेक्टर वाले दोनों गोवंश हैं, तो बहुत ही अच्छा लॉटरी वाला गोवंश भी इसको कहा जा सकता है। तो खाली बाल्टी आप देख चुके हैं, चारों थनों की पहले आप धार चेक कीजिए। इस गाय की जो मिल्क मिल्किंग है मिल्किंग मतलब दूध और दूध निकालने का जो कार्य है, बहुत ही आराम और ये शांत स्वभाव की गाय है, बहुत ही नरम दवाई की ये गाय है। इसकी हंड्रेड परसेंट गारंटी है, कोई भी भाई लेके जाए घर तक, अगर गाय जाके हिले, दूध निकालते समय इधर उधर हो तो उसका हंड्रेड परसेंट गारंटी है, समेत कराए पैसे वापस दिए जाएंगे। बहुत ही शानदार सी गाय है, क्योंकि इस गाय की जो ब्लड लाइन है काफ़ी शानदार है। तो सभी भाई वीडियो को अंत तक देखें, इस गाय में कितना दूध है वो भी आपको देखने को मिलेगा, इसका जो शांत स्वभाव है वो भी आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले मैं आपको ये बात बता देना चाहता हूँ, ये गाय कहाँ पर है, सेल के लिए है या नहीं है। तो ये गाय Satguru Dairy Farm, गांव Kesrisinghpur, डिस्ट्रिक्ट श्री गंगानगर और स्टेट राजस्थान में है और ये गाय सेल के लिए अवेलेबल भी है। तो Satguru Dairy Farm में इसके अलावा भी अच्छी साहिवाल नस्ल की गाय, कपिला गाय, राठी नस्ल में गाय, मिक्स ब्रीड में, थार पारकर में, क्रॉस ब्रीड में और बफेलोज भी सेल के लिए अवेलेबल करवाई जाती हैं। और हर जगह पर ट्रांसपोर्ट की जो फैसिलिटी है वो भी अवेलेबल करवाई जाती है। आप घर बैठे कहीं पर भी बैठे ऑल ऑफ इंडिया, तो घर बैठे भी Satguru Dairy Farm से आप एनिमल परचेज कर सकते हैं। देसी गोवंश, क्रॉस ब्रीड में, मिक्स ब्रीड में, बफेलोज भी। तो समय समय पर हर ब्रीड पर यहाँ ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी भी अवेलेबल करवाई जाती है और हर ब्रीड में गाय और भैंस सेल के लिए अवेलेबल करवाई जाती है। तो आप गाय का स्वभाव जो आप देख सकते हैं कितना शानदार है, बहुत ही शांतमय स्वभाव की है। एक जगह रुकी हुई गाय, हिलना जुलना बिल्कुल भी नहीं और इस चीज़ की हंड्रेड परसेंट गारंटी भी है। कोई भी भाई अगर घर पे लेके जाए, गाय दूध निकालते समय अगर गाय हिले तो इसका हंड्रेड परसेंट क्लेम दिया जाएगा। बहुत ही शानदार जी। तो इस गाय को अगर परचेज करना चाहते हैं तो इनके कॉन्टैक्ट नंबर हैं नीचे SDF यानी कि Satguru Dairy Farm nine eight two nine four zero double three five seven और एक नंबर और नोट कर सकते हैं nine five four nine five double eight one five one. इन दोनों में नंबरों पे आप संपर्क कर सकते हैं और घर बैठे अच्छा एक देसी गोवंश परचेज कर सकते हैं। तो इसकी मिल्किंग जो है लगभग कंप्लीट होने वाली है, तो सभी भाई वीडियो को अंत तक देखते रहें। इस बछड़ी के अंदर अभी 12 लीटर प्लस दूध ऑलरेडी तैयार है, सुंदर से फीमेल काफ के साथ है। और अगर इसके प्राइस की बात करें तो क्योंकि प्राइस जानने के इच्छुक सभी भाई रहते हैं। लगभग हर वीडियो के एंड में प्राइस भी बताया जाता है। तो उसी प्रकार इस गाय का जो प्राइस Satguru Dairy Farm गांव Kesrisinghpur डिस्ट्रिक्ट श्री गंगानगर के द्वारा रखा गया है, वो है फिफ्टी फाइव थाउजेंड यानी कि पचपन हज़ार रुपये में ये गाय सेल के लिए अवेलेबल है। और कहीं पर भी आप घर बैठे गाय को खरीद सकते हैं, परचेज कर सकते हैं और गाय को मंगवा सकते हैं। तो आशा करते हैं आज की वीडियो आप सभी भाइयों को पसंद आई होगी। तो आप सभी भाई वीडियो को एंजॉय करें। तो मैं Subhash Bishnoi आप सभी भाइयों से अभी इजाज़त लेता हूँ। धन्यवाद। राम राम, सत श्री अकाल, सलाम, जय गौ माता और जय श्री राम। धन्यवाद।